प्रेम से बोलिये शिश्यानंदवई मात की मा से प्रश्ण है मा हम लोग भगवान को कैसे पा सकते हैं? मा उनके लिए रोने पर उन्हें पाया जाता है प्रश्ण करता मुझे तो रोना आता नहीं मा जो लोग रोते हैं उनकी संगत करो प्रश्ण करता अच्छा भगवान को पाने के लिए कितनी अपनी ओर से प्रयत्न करना चाहिए और कितना उन पर निर्भर रहा जाए मा उनके उपर निर्भर रहना जो है इसे भी वे ही कराएंगे तब ही तुम रह सकते हो पुरशार्थ क्या है? वे जो खुश कराते हैं वही पुरशार्थ है प्रश्ण करता मा इन सब अनित्य वस्तूं में हम लोगों का आकर्शन क्यों है? नित्य वस्तूं में क्यों नहीं होता? मा यह सब तो उनकी लीला है वे अपने को लेकर खेल रहे हैं चंडी में उलेक हुआ है ब्रांती रूपेन संस्थिता ब्रांती रूप में वे ही विशय में आसकती होने पर रिटर्ण टिकिट अर्थात आवा गमन और उनकी ओर आसकत होने पर आनंद और मुक्ती उनका नाम मत छोड़ो चुपके चुपके लेते रहो किसी को दिखाना या सुनाना नहीं चाहिए दुरलब मनुश जन पाकर इसे व्यर्थ नहीं गवाना चाहिए जैसे श्वास चलती है उसी प्रकार नाम को भी चलाने की चेश्टा करते रहो हरी कथा ही कथा है और सव्रथा और व्यथा जहां राम वहीं आराम जहां नहीं राम वहां बे आराम बे राम प्रश्न करता मा सारी फसले चौपट हो रही है जाने अब क्या होगा मा देखो जिनोंने जगत की स्रश्टी की है पालन कर रहे हैं उन्ही पर सब छोड़ दो तुम लोग भी एक संसार के माता पिता हो तुम लोग अपनी संतान के लिए क्या करोगे क्या यह बात तुम्हारी संतान बताएगी ऐसे ही जो जगत के माता पिता हैं वे अपनी संतान के लिए क्या करेंगे यह वही जाने उनके उपर सारा भार डालने की कोशिश करो उनकी जो इच्छा होगी वहीवे करेंगे प्रश्न करता मा मैं रोज भगवान के मंदिर आता हूं प्रणाम करता हूं क्या इससे कुछ नहीं होता इसका कुछ फल है या नहीं मा मैं आता हूं है ना इसलिए कुछ नहीं होता तुम्हारा अहम है इसलिए प्रकाश नहीं होता प्रश्न करता मा अपने अहम को क्या घर पर रख कर आना पड़ेगा मा ठीक ठीक अहम को अपने घर पर रख कर आना पड़ेगा अपना घर क्या है उनके पास रहना जब पता चलता है कि मेरा अहम भी उनका है अर्थात भगवान का ही है तब उनके पास अर्थात अपने ही घर पर अहम को रखा गया जिस मुहरत में वह होता है उसी मुहरत में उनका प्रकाश मैं करता हूँ मैं जाता हूँ इस प्रकार जब तक अपने को करता बना कर रखा जाता है तब तक उनका प्रकाश नहीं होता है इसके अलावा तुम भगवान के पास गए यह ग्यान है कहाँ यदि यथार्त में तुमको पता चलता कि तुम भगवान के पास गए हो तो ततक्षन तुम्हारा जो कुछ जलने का है वह जल जाता एवं जो कुछ पिगलने का है वह पिगल जाता अर्थात आवरन नश्ट होता भगवान के पास जाने से क्या अहम भाव रहता है तब देखा जाता है कि एक मातर वही है तुम्हारा अहम उनका ही है तब यह प्रकाश होता है और तुमने कहा दर्शन करके कोई फल नहीं मिला यहां बात भी ठीक नहीं, कुछ नहीं मिला कहकर जिस व्याकूलता एवं अत्रप्त भाव का अनुभव कर रहे हो, वही उसका फल है, त्रप्त होने के लिए पहले उनके लिए अत्रप्त होना पड़ता है, यहां अत्रप्त भाव एवं व्याकूलता जितनी भड़ेगी, उतन प्रश्न करता, मा क्या साधन भजन से कुछ नहीं होता? मा सच बात है, साधन भजन से कुछ नहीं होता. भगवान तो सरवदा ही प्रकाश मान है, तुम उनका अनभव नहीं कर पा रहे हो, वह तो केवल तुम्हारे आवरण के कारण. इस आवरण को नश्ट करने के लिए साधना का प्रयोजन है, इसलिए नाम, जप, ध्यान, सत्संग लेकर रहना पड़ता है. प्रश्न करता, मा भगवत लक्ष पर चलते हुए लोग मार्ग में रुक्यों जाते हैं, मा उनका रिण है इसलिए, उसने इस जन में या जनमांतर में, जिन विश्यों में अपना मन दिया, अर्थाद भोग की कामना की थी, वही विशय आकर आगे बढ़ने के मार्ग में ब इस रिण को चुकाए बिना भगवान की और कैसे बढ़ोगे, यह कामना वासना ही आवरण है, इसको बिना हटाए उनका प्रकाश कैसे होगा, इसलिए सर्वा आवस्था में किवल उनको ही स्मरण करना, इस प्रकार करते करते एक दिन आवरण नष्ट होकर उनका प्रकाश ह प्रश्न करता, मां मंत्र जब संख्या की गर्णा क्यों करना चाहिए? मां, संख्या की गर्णा करके जब करना अच्छा है, कारण कौन बता सकता है कि कितनी संख्या पून होने पर उनकी कृपा का अनुभव होगा? पर अगर किसी का ऐसा हो कि मन ही मन जबते जबते उनका ध्यान जम गया उसके लिए संख्या की गढ़ना करने की जरूरत नहीं वरना ऐसा हो सकता है कि कोई मन में जब करने बैठा और नीन आ गई उससे पता भी नहीं चला इसलिए साधरन तोर पर हात में माला लेकर जब करना चाहिए और उसकी संख्या का हिसाब रखना चाहिए प्रशन करता मा ध्यान करने पर जब में बाधा पढ़ती है मा पहले अपने इश्टमूर्टी का ध्यान करते हुए जब आरंब करने पर अंत में वह जो जब के अक्षरों की मूर्ती है उसमें मन जब एकागर हो गया तब ध्यान तो हो ही गया जब करते करते ही मन एकागर हो जाता है मंत्र के अक्षर में ही मन रखने की चेश्टा आवश्चक है प्रश्न करता मा अजपा जब किसे कहते हैं? मा, अजब आजब उसे कहते हैं, जो अपने आप हो जाता है, करना नहीं पड़ता। प्रश्ण करता. मा, उसके होने के लिए कौन सा उपाई करूं। मा, तुम सिर्फ नाम करते जाना और स्मर्ण करते रहना, नाम से ही जो होना है, अपने आप हो जाता है। रामकृष्ण मिशन के दो ब्रहमचारी मा का दर्शन करने के लिए आए इन लोगों ने कहा आपके निकट हम आएं हैं आप आशिरवाद दें इस मार्क पर चलना बड़ा कठिन है मा, हाँ कठिन तो है ही पर उनका आशिरवाद सरवदा है स्मरन रखना जिसमें जितनी शक्ती हो सबता हमें एक दिन अगर ना हो सके तो महीने या पंदरा दिन में एक दिन सयमित रूप से रहने की चेश्टा करो खाना, पानी, बोलना, चलना, घुमना, फिरना इवं लोब, मुह, काम, क्रोध, सभी और सयम बरतना चाहिए प्रेम से बुलिये शिश्यानंद वैमात की